वीडियो देख रहे हैं सभी लोग को मेरा जोहार जैसा कि आपने थमनेल में देखा होगा कि मैं आज बात करूंगा कि किस तरह आप कोई भी नंबर बिना मुबाइल में सेप किये हुए उसको वाटसप में कुछ भेज सकते हो चाहिए फोटोग्राप्स हो डॉक्यूमेंट हो यह सब चीज अब आपको यह बात करते हैं कि यह नौबत आपको क्यों आती है देखिए बहुत जगह होता है कि आप किसी को कोई चीज करते हो और उनका नंबर रखना आपके लिए जरूरी नहीं होता है जैसे माल लिजी कोई जेरोग्स दुकान में जब आप जाते हो आप आपको कुछ प्रिंट आउट करानी होती है तो वहां पे एक नंबर लिखा होता है आप उनको वाटसअप में सेंड करते हो तो वह हमेशा कहते हैं कि यह जो नंबर है इस पे आप सेयर करो तो बीना मोबाइल नंबर सेफ किए आप वाटसअप में कुछ डेटेल नहीं पाते हैं तो आप उनका नंबर उनके नाम से सेफ करते हैं और फिर उनको वाटसअप में भेजते हैं जिनका आगे चलके हो सकता है उनके नंबर का आपको कोई जरूरत नहीं पड़े तो आज हम आपको बताएंगे कि बीना उस नंबर को सेफ किए बीना किसी का नंबर सेफ कि आप किस तरह उसको वाटसप में फोटो ग्राप्स या डॉक्यूमेंट या कोई भी चीज आप शेयर कर सकते हो तो चलिए मेरे हाथ में अभी आप मोबाइल देख रहे हैं इस मोबाइल के थुरू में बताऊंगा कि किस तरह बढ़ी आसानी से आप शेयर कर सकते हैं तो यहां साइट में मैं शो कर दे रहूं कि मैं किस प्रकार कर रहा हूं यह आपको दिखाऊंगा तो देखिए आपके पास मोबाइल होगा मोबाइल में यहां गूगल गूगल में आपको जाना है, सर्च करना है, सर्च करने में यहां पर एक कोड है, यह है WA यानि WhatsApp, फिर .me, जैसे आप WA.me करेंगे, तो अल्रडी आपके पास एक search option खुल के आ रहा है, जिसमें WA.me slash 91 option दिखा रहा है, तो वही option के through हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह किया जाता है, तो WA.me, उसके बाद आप देंगे slash, फिर आपको number dial करना है, जो भी unknown number है, उसको आप यहां पर लिखेंगे, तो मैं यहां dial कर रहा हूँ, number जब आप dial कर लेंगे, whatsapp.me, तो यहां आपने देखा, whatsapp.me slash 91, उसके बाद 10 digit का number जिसको भी आपको भीजना है, और आप search करेंगे, जैसे search करेंगे, यहां पर application खुल जाएगा, कि select app, अगर आप दो-दो WhatsApp यूज ने करते, तो डारेक्ट यह आपको WhatsApp पे ले जाएगा, और अगर आप दो WhatsApp यूज करते हैं, यहां option देगा, कि आपको किसमें खुलना है, तो आप देख रहे हैं, मेरा option दे रहा है, मैं WhatsApp में जाँगा, जैसी WhatsApp में जाएगे, यह search करेंगा, और उनका खोल देगा, जिसका भी आपने unknown number दिया है, तो उसमें जाएंगे और आप high लिख देंगे, high लिखने के बाद यहां option दिख रहा है, आप कोई भी document, कोई भी images वगरा बड़ी ही आसानी से save कर सकते हैं, और यह बिना number save किये, आप इसको भेज देंगे, अब बहुत यानि WhatsApp याद रखना है, WhatsApp का short form, WA.m, जैसे मैंने किया, WhatsApp.m, देखी, आपके पास option आगे, me slash 91 option दिखा रहा है, just वही लिखेंगे, me slash 91 और फिर वो number आपको डाइल करना है, जो number में आप भेज़े, तो अगर आप एक बार जो मेरा वीडियो देख रहे हैं, एक बार खुद कर करके एक बार देख लेजिए, अगर नहीं हो रहा है, तो आप मुझे comment में बताइए, क्योंकि मैं इसी तरह ही unknown number पे, अगर मुझे कुछ WhatsApp करना पड़ता है, तो मैं इस तरह करता हूँ, और आज से नहीं, बाकि बहुत साल से करते आ रहा हूँ, तो ये वीडियो कैसा लगा comment करके हमें जरूर बताए, और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए Daddy Review चनल को सब्सक्राइब जरूर किचेगा, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद,